नमस्कार, आज हम लोग CLASS 6 का knowing our numbers class 6 mathematics chapter 1 part 1 episode number 01 advance school of math and science लेके आया है मैथमेटिक्स को। तो सबसे पहले हम लोग इंट्रोडक्शन की नंबर में क्या-क्या हम लोग जानते हैं। तो सबसे पहले आया नेचुरल नंबर। ये नेचुरल नंबर है, देखो इसमें जीरो नहीं है। अब हम बात करेंगे होल नंबर का। ये होल नंबर, ये नेचुरल नंबर होल नंबर के बीच में आपको करना है, यानी 1 2 3 4 5 6 7, ये dot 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 natural number है, और यहां पर 0 1 2 3, ये डॉट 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 ये होल नंबर है। तो इस पे हम लोग चर्चा करेंगे। आइए हम लोग देखते हैं कंपेयरिंग नंबर। दो नंबर के बीच में हम कंपेयर कैसे करते हैं। जैसे जब तुम लोग सिक्स क्लास में हो तो हाइट के अनुसार कंपेयर करते होगे, बिल्कुल। जैसे कोई इतना बड़ा है, कोई इतना बड़ा है, तो इसमें बड़ा कौन है? ये है। इसी ढंग से नंबर का कंपेयर करने के लिए अगर वन डिजिट के हम बात करें तो यहां पर 2 और 5 बड़ा कौन है? ये है। 7 और 2, 7 बड़ा है, और यहां 2 और 2 इक्वल है। जैसे ये 2 डिजिट में जाएगा तो सबसे पहले 10 अंक पर हम काम करेंगे। जैसे यहां पर 82 है, 72 है, तो यहां पर 8 और 7 के बीच में हम लोग कंपेयर करेंगे। तो यहां 8 बड़ा है 7 से। अगर ये 3 डिजिट अगर होता, जैसे 4 3 5 और यहां पर भी 4 3 6, तो पहले 100 प्लेस को करके देखते इक्वल है, 10 प्लेस को करके देखते इक्वल है, लेकिन 5 से बड़ा 6 है, यानी ए बड़ा है। यानी कंपेयरिंग नंबर करने आप लोग बिल्कुल आ गया है। अगला हमारा बात करेंगे how many numbers can we make.
कैसे तुम कर सकते हो? तो सबसे पहले यहां पर तुमको समझना पड़ेगा। क्या समझना पड़ेगा? अगर वन डिजिट का अगर हम नंबर बात करें तो यहां पर one two three four five six seven eight nine, यानी ना वन डिजिट का जो नंबर होगा वह वन टू नाइन होगा। टू डिजिट का नंबर दस से स्टार्ट होगा, ग्यारह बारह थर्टीन फोर्टीन, ये डॉट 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 नाइनटी नाइन तक होगा, यानी टोटल नंबर नाइन्टी होगा। यानी इसमें नौ, इसमें नाइन्टी। अगर ये तीन डिजिट की नंबर हम बात करें तो hundred, hundred zero one, hundred zero two, nine hundred ninety nine तक, यानी टोटल नाइन हंड्रेड होगा। लेकिन अब आपके पास डेटा दिया हुआ रहेगा, आपको कहना होगा बड़ा नंबर, तो देखो ये ग्रेटेस्ट नंबर है और ये स्मॉलेस्ट नंबर है। क्या आपने कभी सीखा? सीखा सर। लास्ट वाली डिजिट, लास्ट वाला डिजिट बाएं तरफ से जीरो नहीं होगा सर, जीरो नहीं होगा। देखिए ना सर, इसमें है ना इसमें है। अब देखो इससे तुम्हारा क्वेश्चन कैसे क्रिएट होगा। अगर यहां पर वन जीरो थ्री है और ग्रेटेस्ट नंबर निकालना है वन जीरो थ्री को यूज करके, तो सबसे बड़ी वाले को पहले लिखेंगे, फिर उससे बड़ी और फिर ए। अगर यहां पर स्मॉलेस्ट नंबर निकालना है तो पहले वन जीरो थ्री होगा। क्या आपने सीखा? और इस टाइप के क्वेश्चन आपको करने होंगे दोस्तों। अब हम लोग देखते हैं कुछ और नंबर को करते हैं। यहां पर फाइव टू फोर है, इससे आपको नंबर बनाना है तो ग्रेटेस्ट नंबर बनाना है, तो यहां पर ग्रेटेस्ट नंबर फाइव फोर टू होगा। स्मॉलेस्ट नंबर बनाना है तो टू फोर फाइव होगा। यानी ग्रेटेस्ट नंबर की बात करें, स्मॉलेस्ट नंबर की बात करें, तो यहां पर आपको अच्छे ढंग से आ गया। लेकिन आपके पास डिजिट भैया तीन है और बनाना है फोर डिजिट का, और उसमें हमने कह दिया कि वन डिजिट रिपीटेशन करें और उसमें ग्रेटेस्ट नंबर की बात करें तो यहां पर टू थ्री फोर है और फोर डिजिट का नंबर बनाना है और ग्रेटेस्ट नंबर की बात करेंगे तो four four three two, this is the greatest number. अगर हम स्मॉलेस्ट नंबर की बात करें तो टू टू थ्री फोर होगा, ये स्मॉलेस्ट नंबर होगा। यानी आपको नंबर बनाने आ गया है, इसमें कोई दुमत की बात नहीं है। हम लोग बढ़ते हैं अगले प्रोग्राम में। यहां पर Shifting Digits, अगर हम डिजिट की बात करें शिफ्ट करने का, रिवर्स करने का, तो देखो हम रिवर्सेबल रूल हम बनाते बताते हैं। रिवर्सेबल रूल अमेरिका में फेमस है, शूज एंड सॉक्स रूल।
या सॉक एंड शूज लो। तुम लोग सोच के देख, तुम घर से निकलते हो, पहले क्या पहनते हो? क्या पहनते हो बोलो? पहले पहनते हो सॉक्स को, बाद में क्या पहनते हो? शूज को। और घर में आते हो, निकालते कैसे हो? तो पहले निकालते हो शूज को, बाद में निकालते हो सॉक्स को। This is the reversible. यानी कहने के दोस्तों ये बात हुआ कि अगर ये 12 है तो 1 के बाद 2 लिखा गया है, अब इसको 2 के बाद 1 लिख दो, ये रिवर्स कर गया। यूनिट प्लेस 10 के प्लेस के पास, 10 प्लेस यूनिट प्लेस के पास। समझ में आया कि नहीं आया? कभी कभी कोई जिद्दी लोग होते हैं, कभी कभी तुम लोग भी बेंच पर बैठने के लिए लड़ते होगे, मैं तो यहाँ बैठूँगा। अरे बैठो ना, तुम्हें कौन रोकता है? तो कभी कभी नंबर इंफॉर्मेशन, इंफॉर्मेशन में जैसे 1 2 3 4 कर दे और 3 जिद्दी है, ये बोले कि हम तो कुछ भी हो जाए मैं 100 प्लेस पर बैठूँगा, उससे नाराज मत होना, नहीं तो मैथमेटिक्स गड़बड़ हो जाएगा। उसको 100 प्लेस पर बैठा दो, बैठ भैया। अब ग्रेटेस्ट नंबर निकालना है तो इसमें से ग्रेटेस्ट कौन है? 4 है, 2 है, 1 है। अगर स्मॉलेस्ट नंबर निकालना है तो यहाँ पर क्या होगा कि पहले 1 होगा, 3 होगा, 2 होगा, 4 होगा। क्योंकि वो जीत पकड़ लिया है, जीत पकड़ लिया है। जिद्दी होना भी अच्छा है, तुम जीत पकड़ लो। आज हम इस चैप्टर को सीख के रहेंगे, बिल्कुल तुम सीख जाओ। सर की वीडियो पूरा देखेंगे और एक्सरसाइज 1.1 को बनाकर ही हम रुकेंगे। ये तुम्हारा जीत हुआ। जीत पॉजिटिव में लो, तुम लोग निगेटिव में जीत लेते हो क्या? जैसे तुम लोग सिक्स क्लास में पढ़ना है फूड, आज तो हम मैगी खाएँगे, नहीं तो नहीं खाएँगे। अगर हमारे जैसे पेरेंट्स हो जाए, बोल देगा अब तुम मत खाओ आज, कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि वो जीत को तोड़ना भी जरूरी है। और कौन जीत को करना जरूरी है, कौन नहीं करना जरूरी है, ये जानना तुम्हें जरूरी है। तो Shifting Digits भी आप जान चुके हैं। अब हम इंट्रोड्यूस करने वाले हैं 10,000 का, लेकिन इस इंट्रोडक्शन से पहले मैं आपको बता दूँ लॉजिक को। 1 डिजिट का सबसे ग्रेटेस्ट नंबर 9 है, अगर काश इसमें एक जोड़ दे हुए दो डिजिट का स्मॉलेस्ट नंबर आ जाएगा। यही टू डिजिट का ग्रेटेस्ट नंबर 99 है। और आपने अगर वन इसमें जोड़ दिया 103 डिजिट का हो गया। थ्री डिजिट का नंबर 999 है, आपने प्लस जोड़ दिया 1000 हो गया। और वही 9999 में अगर आपने वन जोड़ दिया ये 10,000 हो गया। हमने इंट्रोड्यूस कर दिया। ये छोड़ो, अभी और बाकी है। कौन कहता है कि मनुष्य थक जाता है? कोई नहीं थकता, थकता उसका मन है, थकता उसका मन है। अगर कोई कहता है कि मैं थक गया, उसके पीछे 20 कुत्ते को लगा दो। जब वो खदेड़ना चालू करेगा तो अंतिम जो उसका एनर्जी बचा हुआ है वह एनर्जी उसको काम करेगा। तो कहां थक गया? कभी कभी एक्सरसाइज बनाते होगे, तुमको लगता होगा मैं थक गया, ये सोचो हमने जीत कर लिया है, ये चैप्टर को हम बनाएंगे, तब भी हम रुकेंगे। देखो अंदर का एनर्जी काम करेगा। यहां पर देखो अभी 10,000 पर नहीं रुकना, अब यहां पर नौ ninety nine thousand nine hundred ninety nine में वन जोड़ दो, लाख हो गया, लाख हो गया। अब अभी नहीं रुकेंगे। अब यहां पर nine lakh ninety nine thousand nine hundred ninety nine पर प्लस वन जोड़ दिया, ये 10 लाख हो जाएगा। अभी भी हम नहीं रुकेंगे, तो रुकेंगे ही नहीं। 10 लाख के बाद करोड़ आएगा, करोड़ के बाद 10 करोड़ आएगा, अरब आएगा, खरब आएगा, नील आएगा, पद्म आएगा, शंख आएगा, महाशंख आएगा, मिरिंडा आएगा, समुद्र आएगा, गूगल आएगा, गूगल आएगा। रुकेंगे नहीं, ये अनंत तक चलते चला जाएगा। आइए हम लोग देखते हैं, बात करेंगे प्लेस वैल्यू का।
पहले जब हम मेरे अंदाज पहले का आप देखेंगे, लोग बाबा सर बोलते थे, चूंकि मंदिर में बिलोंग करता था, आज भी करता हूं भैया, वहां पर जाता हूं, वहां प्लेस पर मेरा वो वैल्यू है। यहां तुम लोग का सिक्स क्लास का पढ़ा रहा हूं, मेरा प्लेस वैल्यू सिक्स क्लास का है। इन कॉलेज में एमएससी डिपार्टमेंट को, एमएससी डिपार्टमेंट एमएससी में पढ़ाता हूं, तो वहां पर सब समझते हैं पीजी का प्रोफेसर साहब है। तो प्लेस वैल्यू समझ गया, मेरा स्थान के अनुसार उसका वैल्यू। एक शख्स किसी का पिता हो सकता है, किसी का बेटा हो सकता है, किसी का दादा हो सकता है, किसी का मौसा हो सकता है, किसी का मामा हो सकता है, किसी का भाई हो सकता है, किसी का दुश्मन हो सकता है, किसी का हित हो सकता है। वो तो निर्भर करेगा कि उसकी प्लेस वैल्यू क्या है। अभी हम गांव में चले जाएंगे, सब बोलता है अरविंद वाह इधर आओ, क्योंकि सब हमसे उम्र में बड़े हैं, उनकी एक बनने की आदत है। मैं समझ जाता हूं गलती से गांव आ गए। This is the place value. Place value को समझो, चूंकि आगे चल के तुमको एक्सपेंड करना होगा। जैसे यहां पर टू थ्री फोर फाइव सिक्स है, इस टू का प्लेस वैल्यू देखो, यहां से पढ़ना चालू करो, ये वन साइड टेन है, हंड्रेड है, थाउजेंड है, टेन थाउजेंड है, इसका प्लेस वैल्यू टेन थाउजेंड है। लेकिन थ्री का यहां पर प्लेस वैल्यू वन थाउजेंड है, लेकिन फोर का यहां पर हंड्रेड है, और यही फाइव का करेंगे तो टेन है, और सिक्स का करेंगे तो टेन के पावर जीरो है। यानी तुम ऐसे कह सकते हो कि उसके बाद जितना डिजिट है उतना टेन पर पावर पड़ता है, टेन पर पावर पड़ता है। एक क्वेश्चन को तुम लोग अगर करके दिखा दोगे हमें खुशी मिलेगा। ये है, यानी टू की अगर हम बात करें तो यहां टू इंटू एक दो तीन चार पांच, टेन के पावर फाइव, और टेन के पावर फाइव को कहते हैं लाख, यानी टू का वैल्यू लाख है। मैं एक बार बताऊं, मेरे यहां एक बच्चे बीएससी में आ गए, हमने बोले नाम क्या है, नाम तो बहुत अच्छे से बता दिया रमेश कुमार। हमने पिताजी क्या करते हैं? बोले सर पिताजी को आप नहीं जानते हैं, मेरे पिताजी प्रेसिडेंट है। उस समय एपीजे अब्दुल कलाम साहब भारत के प्रेसिडेंट थे। हमने कहा वो तो शादी ही नहीं किए हैं, सब उनके बच्चे कैसे हो गए, तुम गलत बोल रहे हो। बोला सर नहीं जानते हैं, मेरा पिताजी का एक एनजीओ है और उस एनजीओ का प्रेसिडेंट है। मैंने कंफ्यूज हो गया प्लेस वैल्यू में, हम तो भारत सर भारत का ही सोच रहे थे, वो तो एक एनजीओ का थे।
तो यहां पर हम लोग प्लेस वैल्यू को जाना। अब जब प्लेस वैल्यू है तो फेस वैल्यू को जानना पड़ेगा। कभी भी फेस वैल्यू चेंज नहीं होता है। ये हमारा फेस है, यहां भी यही होंगे, जहां जाएंगे वहां भी वही होंगे, यानी फेस वैल्यू कभी चेंज नहीं होता है। यानी अगली टॉपिक में हम लोग का है फेस वैल्यू। यहां पर देखो, यहां फाइव है, सिक्स है, टू है, एट है। टू का फेस वैल्यू बात करेंगे तो टू ही होगा, लेकिन प्रश्न जानते हो क्या पूछेगा? प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू में इसका अंतर क्या है? तो इस टू का प्लेस वैल्यू देखोगे ट्वेंटी है और फेस वैल्यू टू है, यानी अंतर उसका एटीन है। यानी difference between face value and place value, place value और फेस वैल्यू। कभी कभी तो ये पूछता देता है यार कि प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू, प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू बराबर हो। अरे भाई मैं एग्जांपल बताता हूं। इंग्लिश में हमारे तीन मित्र, तीनों सुपरस्टार हैं, चाहे वो प्रवेश सर की बात करें या एम इंस्टीट्यूट वाला अजय सर की बात करें या संजीव कुमार सिंह की बात करें चौहान कोचिंग सेंटर का, और उसमें मैं इंग्लिश के मामले में मैं हूं जीरो। तो मेरा प्लेस वैल्यू निकालो या फेस वैल्यू निकालो, हम तो हमेशा होंगे जीरो, हमेशा होंगे जीरो। पता है नंबर फॉर्मेशन में हमको लोग कैसे बताते हैं? ये संजीव कुमार सिंह जी हैं, ये अजय कुमार सिंह जी हैं और ये परवेज साहेब हैं। और यहां पर मैं उन लोग हमको साट के रखते हैं कि लोग कहेगा कि चार इंग्लिश के प्रचंड विद्वान, लेकिन मैं तो उसमें शून्य हूं। कहने का सेंस कि जीरो एक ऐसा डिजिट है, जीरो एक ऐसा डिजिट है जिसकी प्लेस वैल्यू और फेस वैल्यू। आगे हम लोग बात करते हैं इंडो एक वन लाख का तो मैंने इंट्रोडक्शन कर दिया था, लार्ज नंबर का भी कर दिया था। आगे बढ़ते हैं, यहां पर लार्ज नंबर को लिखना तो लिखने आप लोग को आ गया था। अब comma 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 दो में पड़ता है, एक बार सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल और दूसरा इंडियन सिस्टम। इंडियन सिस्टम में, इंडियन सिस्टम में वन होगा, टेन होगा, हंड्रेड होगा, कॉमा पर जाएगा। यहां पर थाउजेंड, टेन थाउजेंड, फिर कॉमा पर जाएगा। उसी ढंग से लाख, टेन लाख, फिर कॉमा पर जाएगा।
यानी इंडियन सिस्टम में शुरू का तीन, बाकी का दो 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 लेते हैं। लेकिन system of international, system of international की अगर हम बात करें तो ये सिस्टम ऑफ इंटरनेशनल में one ten hundred, this is the one. फिर यहाँ पर हम लोग का होगा thousand, ten thousand, hundred thousand, S को बोलते हैं थाउजेंड। इसी ढंग से मिलियन, टेन मिलियन, हंड्रेड मिलियन, ये मिलियन, और आगे होगा बिलियन, यानी यहाँ पर बिलियन, टेन बिलियन और हंड्रेड बिलियन। बात समझ में आ गया होगा। ये बिलियन को जो सिंबल होगा वो जी होगा, जीगा होगा, जीगा होगा, जीगा होगा। आगे हम लोग का बात करेंगे, क्वेश्चन पर आ गए हैं। शुरू का कुछ क्वेश्चन मैं कराऊँगा, आपके लिए छोड़ दूँगा। आइए हम लोग देखते हैं वन लाख में टेन थाउजेंड टेन टाइम्स होगा तो वन लाख बनेगा, यानी ten times of ten thousand is equal to one lakh. अगला वन मिलियन हंड्रेड थाउजेंड में टेन से मल्टीप्लाई करना पड़ेगा, वन मिलियन बनेगा। यहाँ वन करे करोड़, यहाँ टेन लाख है, अब उसको टेन टाइम से मल्टीप्लाई करेंगे तब बनेगा वन करोड़। यहाँ पर वन करोड़ की हम बात करें, मिलियन दस लाख को कहा जाता है मिलियन, यानी दस को गुना कर देंगे तो काम हो जाएगा। एक मिलियन में कितना, तो दस लाख। बढ़ते हैं आगे, please comma correctly and write the numbers. देखो यार, 73 लाख, 73 लाख 75,000, 75,000, 300, 307। करके तो देख लो, करके तो देख लो। यूनिट टेन हंड्रेड थाउजेंड टेन थाउजेंड लाख टेन लाख। अगला है नाइन करोड़, नाइन करोड़ फाइव लाख, दो डिजिट में लिखना पड़ेगा, फाइव लाख, नॉट फाइव, जीरो फाइव, क्योंकि टेन लाख वाला नहीं है दोस्तों, नहीं है दोस्तों। और है फोर्टी वन, यानी टेन थाउजेंड वाला भी नहीं है, हंड्रेड वाला भी नहीं है, और है फोर्टी वन। एक बार में आप लोग को लिखने आ गया है। तो ये क्वेश्चन आप लोग करेंगे, मैंने कॉमा के बारे में बता दिया है, और अगली क्लास में फिर मिलते हैं सेकंड वीडियो में।